आज हम रिवीव करने वाले हैं बहुत बड़े सा इसका बिल्ट इन हॉब है इसको आप फ्री स्टेंटिंग भी यूज कर सकते हैं अब इसकी जो speciality है वह हम discuss करते हैं इसके अनदर जो pen supports आते हैं ये जो कास्ट आइरण 10 मिटने पाहिए वहते हैं दूसरा यह है बहुत रॉफ टाइप होते इस पर कोई पर्टन 6 थी एक्राइं थी स्ट धैजल रही करते है इसके जो पेंसकों आप सा वह टरॉटल गास तोल जो नीचे जो डिस्ट्रिबूटर दे रखा है यह भी टोटल ब्रास है इसकी थेर्मल एफिशेंसी बहुत बेटर होती है और इनकी लाइब बहुत जाद होती है अब दूसरा देखिंगे कि इसके अंदर जो जो नॉब दे रखे हैं यह बहुत ही यह कोई अपाज प्लास्टिक नहीं है यह अलॉय मैटल नॉब दे रखे हैं जिसमें गोल्डन रिंग लगी है जो इसको कॉंप्लिमेंट देते हैं इसके साथ में बहुत अच्छे तरीके से मैच करते हैं सूट करते हैं और यह जो हॉब है यह 90 ऐ 50 cm का हॉब है यह फ़ीचिएस मॉडल है इसमें जो बर्नर दे रखे हैं वो पहले वाले जो हाब आते चाहिए उनसे अपग्रेड़िट पर्नर दे रखे हैं साइज बढ़ा किया गया है पहले वाले हॉब में एक अब देखेंगे बहुत बढ़ा ट्रिपल लिंग बनर दे रखा जिसको कडाई बनर वाग बनर बोलते हैं साथ में आप देखेंगे यह जो होग है मैट फिनिश में आता है मैट फिनिश की स्पेशिलिटी होती है बैस पार के इसमें स्क्रैचिज नहीं आते हैं यह देखने में बहुत अच्छा लगता है दूसरा इसमें कोई भी यह जो लाइट पड़ती होसका वह रिफ्लेक्शन ल मिलेंगे और बाकी रेंजिस भी रेचने को मिलेंगी थैंक्यू